जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं? तो जो students class tenth and twelfth board exam यानी cbse board exam 2024 में दिए हैं, रेगुलर और private candidate compartment improvement and failure category में, तो उन सब बच्चों का डाउट है कि सर क्या cbse Grace Marks देती है, कॉपी चेकिंग लीनिएंट होगा या हार्ड होगा, ये इस बार क्या पैटर्न है कॉपी चेकिंग का, और आपको ऑप्शन क्या है कि अगर इनकेस मेरे पास मेरा रिजल्ट अगर खराब होता है किसी एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट्स में, तो कैसे हम इसी साल बिना ईयर बैक के हम क्लियर कर लें। तो चलेंगे इस वीडियो में। तो जो इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए उन सब दोस्तों को जो cbse board exam दे दिए हैं और काफी कंफ्यूजन में, काफी परेशान है। तो चलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे ग्रेस मार्किंग पे। तो ग्रेस मार्किंग मिलता कब है, ये सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये cbse कोई ओपन प्लेटफॉर्म पे डिस्कस नहीं किया है कि ग्रेस मार्किंग का स्कीम क्या है, क्या उनका लॉजिक है, क्या पैटर्न है, कितना देती है, ऐसा कुछ कहीं लिखा हुआ नहीं है। ओके, ये जो कॉपी चेकिंग करते हैं टीचर उनके ऊपर डिपेंड करता है, और फिर cbse का जो इंटरनल मीटिंग होता है उसमें डिपेंड करता है कि क्वेश्चन हार्ड था या इजी था या मॉडरेट था, उस पर डिपेंड करता है। तो हम देखेंगे यहाँ पे जो class 12 का डिफिकल्टी लेवल क्या था सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट्स, और ये क्लास टेंथ वाले का। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे class 12 वाले का। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है इजी, ये आपको दिख रहा है इजी यानी बिजनेस स्टडीज इजी था, ओके, और अकाउंटेंसी इजी टू मॉडरेट था, पॉलिटिकल साइंस मॉडरेट था, बायोलॉजी मॉडरेट था, इकोनॉमिक्स इजी टू मॉडरेट था, साइकोलॉजी मॉडरेट था, फिजिकल एजुकेशन मॉडरेट था, मैथमेटिक्स भी मॉडरेट था, फिजिक्स मॉडरेट टू टफ था, मॉडरेट टू टफ है क्योंकि ये मुझे भी पता चला है। ज्योग्राफी इजी था, केमिस्ट्री भी मॉडरेट टू डिफिकल्ट, इंग्लिश क्या था moderate to easy, easy but lengthy, Hindi था इजी, इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस मॉडरेट था, कंप्यूटर साइंस मॉडरेट था, हिस्ट्री मॉडरेट विथ लेंदी, ऐसा कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो जो सबसे पहले आप देखेंगे कि जो मॉडरेट टू जो टफ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, और इधर कोई आर्ट्स में कुछ नहीं दिख रहा है। तो, तो अगर ड्यूरिंग कॉपी चेकिंग, अगर कॉपी चेक के दौरान देखा जाएगा कि आपका, आप सब स्टूडेंट्स का जो एग्जाम दिए हैं तो उनका अगर पेपर खराब जा रहा है, मतलब काफी बच्चों का नंबर कम आ रहा है, तो फिर उन लोगों के पास एक मैसेज आता है और वो फिर ग्रेस मार्क से ग्रेस मार्क देना शुरू कर देते हैं। तो डिपेंड करता है कि टफ था कि इजी था। ओके, अगर टफ था तो Grace Marks मिलेगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि CBSE या कोई भी बोर्ड नहीं चाहती है कि उसका इमेज खराब हो, क्योंकि जो भी बच्चे या पेरेंट्स एडमिशन कराते हैं अपने किसी बोर्ड में, तो वो देखते हैं कि लास्ट फाइव इयर्स का क्या पासिंग परसेंटेज है इस बोर्ड का। क्लियर? अगर पासिंग परसेंटेज घट जाएगा CBSE में तो फिर पेरेंट्स भी हिचकेंगे, सोचेंगे एक बार कि भाई मुझे नंबर लाना है, क्योंकि नंबर ही मेन होता है। क्लियर? फिर बाद में जो पढ़ना है पढ़ना है। तो इसको ध्यान में रखते हुए CBSE कभी अपने निगेटिविटी नहीं चाहेगी, तो वो कोशिश करेगी कि आप लोगों को पास करा दे। तब बात आती है कि कितना आपको Grace Marks मिलेगा। तो आप सबको पता होना चाहिए, अगर आप पासिंग मार्क्स के बिल्कुल मतलब दो तीन चार मैक्सिमम पांच के आसपास हो तो आपको पास करा दिया जाएगा, क्लियर, Grace Marks देख के। ओके, तो ये डिपेंड करता है क्वेश्चन के टफनेस पे। अगर इजी है तो सब बच्चे पास कर रहे हैं तो वहां पे कुछ मतलब ही नहीं बनता है कि भाई Grace Marks दिया जाए, बट जो टफ है वहां बिल्कुल बेनिफिट मिलने जा रहा है आप सब स्टूडेंट्स को। अब बात करते हैं क्लास टेंथ वाले को। मैथमेटिक्स क्या था? इजी टू मॉडरेट था। सोशल साइंस क्या था? इजी टू मॉडरेट। साइंस भी मॉडरेट था, इंग्लिश भी इजी बट लेंदी, हिंदी क्या था? इजी बट लेंदी, संस्कृत भी इजी था। तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है कि काफी हार्ड है। तो आप लोगों को बिल्कुल लीनियंट कॉपी चेकिंग होगी और आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए, क्योंकि क्योंकि आप लोगों को benefit doubt of benefit of doubt मिलने जा रहा है, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था कि इलेक्शन के टाइम में आपका रिजल्ट आएगा, वो भी मिड इलेक्शन में। इलेक्शन आपका ठीक है ना, तो मिड में आपका रिजल्ट आएगा ग्यारह या बारह मई को, तो उस समय इलेक्शन और जगह कहीं ना कहीं इलेक्शन होता रहेगा, तो इसका इंपैक्ट ना पड़े, इसको ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट रिस्क नहीं लेगी। ओके, तो इसका बेनिफिट थोड़ा ही मिलेगा बट मिलेगा, ये ध्यान रखना। इनकेस आपको Grace Marks मिल जाता है, इनकेस अगर आपको Grace Marks मिलने के बाद भी आप पास नहीं करते हैं तो फिर क्या करना होगा? तो फिर आपके पास और भी अपॉर्चुनिटी है। ओके, जैसे कि अगर इनकेस आपको एक पेपर में आरटी आ गया है तो वो जुलाई में एग्जाम देके इसी साल वो क्लियर कर लेंगे बिना कोई डिसकंटिन्यूटी के, बिना बैकलॉग के, उनका सेम ईयर में ही काउंट हो जाएगा अगर वो जुलाई अगस्त वाले एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं तो। ओके, और अगर जो बच्चे टेंथ वाले हैं, अगर दो में भी उनका फेल कर गए हैं, दो पेपर में आरटी आ गया है, तो भी वो दो पेपर दे के क्लियर कर सकते हैं जुलाई अगस्त में कंटिन्यू कंटिन्यूटी में। ऐसा नहीं है कि आपका एक साल बैक होगा, बिल्कुल नहीं होगा। तो आप लोग परेशान बिल्कुल नहीं होइए। आपके पास एक ऑप्शन खत्म होगा, सेकंड ऑप्शन मिलेगा, सेकंड खत्म होगा, थर्ड मिलेगा, डोंट वरी। ओके, तो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, आपने अगर अटेम्प्ट किया है क्वेश्चंस को अगर नहीं भी आता है, अटेम्प्ट किया है, फॉर्मूला लिखा है, फिगर डायग्राम वगैरह बनाए हैं, तो आपको स्टेप मार्किंग मिलेगा। क्योंकि मैं भी एक टीचर हूँ, मैं भी कॉपी चेक करता हूँ। तो आप लोगों के पास कॉपी जब मिलता है किसी टीचर को तो वो बहुत ही स्पीडली चेक किया जाता है, एक एक पॉइंट पढ़ के नहीं कोई चेक करता है। ओके, तो आप सही से उस टॉपिक का चीज लिखे हैं तो आपको स्टेप मार्किंग मिलेगा, कोई नहीं रोक सकता है। बट अगर आप ओपनली आप कुछ लिखे ही नहीं है तब तो फिर कोई आपको हेल्प नहीं करेगा, ना Grace Marks, ना बोर्ड, ना इलेक्शन, और या कुछ भी नहीं हेल्प करेगा। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग अगर, अगर सही में कुछ, कुछ लिख, कुछ ना कुछ लिख के आए हैं, फालतू भी नहीं लिखना है। ऐसा नहीं कि आप पूरा 10 पेज भर दिए हैं, बिल्कुल नहीं। साइंस है या फिर आर्ट्स है, जो भी है, आर्ट्स में आप कुछ लिख भी सकते हैं, साइंस में तो बिल्कुल लिमिटेड लिखना है, तो ज़्यादा लिखना भी नहीं है और पूरा छोड़ना भी नहीं है। तो अगर आप ऐसा किए हैं तो आपको नंबर मिलेगा, आप पास कीजिएगा। अगर आप काउंट कर रहे हैं, अगर आपको एकदम डायरेक्टली 15 से 20 नंबर आ रहा है तो जो आप सही से किए हैं, तो बाकी आपको अगर स्टेप मार्किंग भी, अगर आपने अटेम्प्ट भी किया है, स्टेप मार्किंग के अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। क्लियर? तो आप लोग काउंट कर लो कि आपने कितना क्वेश्चन अपने से सही सही बनाया है, उसको जोड़ लो। अगर 15 से 16, 18, 20 बन अगर आ रहा है तो आपको बाकी आप स्टेप, बाकी अटेम्प्ट किए हैं उसका मार्क्स मिलेगा, उसके बाद भी Grace Marks ऐड हो जाएगा, डोंट वरी। पिछले बार 87.33% था पासिंग परसेंटेज ट्वेल्थ का, टेंथ का फिर भी ठीक था। तो इस बार CBSE कोशिश कर रही है कि आप लोगों का जो पासिंग परसेंटेज है टोटल वो 92 या 93 के आसपास जाए। ओके, अगर 93 94% जाता है पासिंग, जो बच्चे पास करते हैं ओवरऑल, तो काफ़ी अच्छा माना जाएगा। ओके, और जो बच्चे इनके साथ अगर फेल करते हैं, रिजल्ट अच्छा नहीं आता है, तो उनके पास चांस है जुलाई अगस्त में और फिर 2025 बोर्ड एग्जाम में, जिसका सेप-, जिसका सितंबर में 2024 में ही अप्लाई होगा form as a private candidate, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी। ओके, डोंट वरी। इसके बाद भी कोई डाउट रह जाएगा तो आप कमेंट कर सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है और ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप मैसेज भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं एज पर रिक्वायरमेंट। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good luck, bye bye.